हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए वीडियो में। और Magadh University के इस वीडियो में जैसा कि आप जानते हैं, मैंने प्रीवियस वीडियोस में बताया था कि Magadh University के द्वारा से पार्ट वन यानी सेशन बीस तेईस के लिए पार्ट वन वालों का एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करने का डेट जारी कर दिया गया था। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Magadh University के part 1 examination form fill up में आपको कितना चार्ज पे करना पड़ता है, यानी कितना रुपया आपका खर्च होगा फॉर्म फिलअप करने में, फॉर्म फिलअप आपको कैसे करना है, कैसे फॉर्म को भरना है जो आपको कॉलेज में मिलता है। मैं आपको बाकायदा फॉर्म भर कर भी अभी दिखाऊंगा, हमारे पास फॉर्म अवेलेबल है। साथ में ये भी बताऊंगा कि पेपर का क्या कुछ अपडेट है और क्या इन्फॉर्मेशन Magadh University के part 1 examination form fill up को लेकर के अवेलेबल है। तो तमाम सारे इन्फॉर्मेशन के बारे में डिस्कस करेंगे। उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट किए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि प्रॉपर अपडेट आपको Magadh University का ऑन द टाइम आपको मिल सके। और अगर आपको वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक भी जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपको ध्यान होगा तो मैंने बताया था कि कल Magadh University के द्वारा से ऑफिशियली एक नोटिस को जारी किया गया था, जिस नोटिस में अकॉर्डिंग बताया गया था कि जो आपका एग्जाम फॉर्म फिलअप है वो आपका कहाँ होगा, कॉलेज में होगा। यानी आपको अपना फॉर्म खरीदना है कॉलेज से, कॉलेज में फॉर्म भरना है, साथ में उसके साथ क्या करना है, कुछ डॉक्यूमेंट्स यानी कुछ आपके कागजात को उसके साथ अटैच करके कॉलेज के काउंटर पर फॉर्म को जमा कर देना है। तो फॉर्म तो आपको खरीदना है कॉलेज से, कॉलेज में फॉर्म भरना है, भर करके फिर कॉलेज में ही जमा करना है और इस तरीके से आपका एग्जाम फॉर्म फिलअप हो जाएगा। और कॉलेज वाले क्या करेंगे, आपके भरे हुए एग्जाम को, फॉर्म को वो यूनिवर्सिटी में जा करके जमा करते हैं। अगर मैं डेट के बारे में बात करूँ तो विदाउट लेट फाइन यानी बिना लेट फाइन के आप इसको कर सकते हैं एक अप्रैल से लेकर के दस अप्रैल तक, और लेट फाइन के साथ आप कर सकते हैं ग्यारह अप्रैल से लेकर के सत्रह अप्रैल तक। ये तो बात हो गई कि कब से कब तक आपको करना है, फॉर्म कहाँ से मिलेगा ये भी मैंने आपको बता दिया, फॉर्म के साथ अब क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा और फॉर्म कैसे भरना है ये भी मैं आपको बताता हूँ। लेकिन उससे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि पेपर में इसको लेकर के ऑफिशियली क्या कुछ इन्फॉर्मेशन Magadh University के द्वारा से जारी किया गया है। तो अगर मैं पेपर के बारे में बात करूँ तो हमारे पास पेपर का कटिंग है प्रभात खबर का, और प्रभात खबर के इस पेपर के कटिंग में बताया गया है कि पार्ट वन का जो एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप है इसके बारे में। और आप हेडलाइन देख सकते हैं, स्नातक सत्र बीस तेईस का पार्ट वन का एक से भरा जाएगा फॉर्म। क्या है पूरी इन्फॉर्मेशन चलिए मैं आपको बताता हूँ। जैसा कि आपको पता होगा Magadh University लगातार बैठक की अठारह जनवरी को सबसे पहली बैठक हुई थी और अठारह जनवरी को ही प्लान कर लिया गया था कि कौन सा एग्जाम कब होगा, कब से किसका फॉर्म भरा जाएगा और कब तक आपका एग्जाम लिया जाएगा। ये सारा डिसीजन अठारह जनवरी को बैठक में ही कर लिया गया था। और इसके बाद वन बाई वन करके सारे एग्जाम फॉर्म को भरा गया। पार्ट टू का एग्जाम लिया गया, पार्ट थर्ड के पार्ट थर्ड का एग्जाम चल पार्ट थर्ड का एग्जाम कल ही परसों खत्म हुआ है, पार्ट टू का एग्जाम लिया जाएगा, इसके बाद आपका एग्जाम लिया जाएगा यानी पार्ट वन वालों का। यानी पूरी प्लानिंग बन चुकी थी और इसी प्लानिंग के अकॉर्डिंग जो आपका एग्जाम फॉर्म फिलअप करने का डेट जारी किया गया और यही पूरी इन्फॉर्मेशन इस पेपर में बताया गया है। आपको बता दें कि फॉर्म फिलअप करने के टाइम में क्या आपको चार्ज पे करना है और क्या नहीं करना है, ये मैं अभी आपको बता रहा हूँ कॉलेज के नोटिस से। यानी आ-, आपका कॉलेज में कितना चार्ज आपको पे करना है, आप किस कैटेगरी से आपको कितना पैसा जमा करना है, फॉर्म खरीदना है, कितना आपको फॉर्म मिलेगा, फॉर्म भरने में कितना आपका टोटल खर्चा पड़ जाएगा, ये आपको कॉलेज वाले ही एग्जैक्टली बताएंगे। तो हमारे पास कुछ कॉलेज के नोटिस हैं, चलिए मैं आपको कॉलेज का नोटिस दिखाता हूँ, दिखाता हूँ कि कितना चार्ज मांगा जा रहा है, यानी एग्जाम फॉर्म भरने में कितना आपका खर्चा हो जाता है, इसके मतलब एग्जाम फॉर्म खरीदने में आपका कितना खर्चा हो जाता है, टोटल खर्च। इसके बाद फिर मैं आपको एग्जाम फॉर्म भर करके मैं आपको दिखाता हूँ। सो गाइस देख सकते हैं हमारे पास एक नोटिस है और ये नोटिस A N S college Jehanabad का नोटिस है और ये मगध यूनिवर्सिटी से एफिलेटेड इस एक कॉलेज है और इस कॉलेज के अकॉर्डिंग बताया जा रहा है कि स्नातक प्रथम खंड सत्र, इस नोटिस के अकॉर्डिंग बताया जा रहा है जो स्नातक प्रथम खंड सत्र बीस तेईस का जो परीक्षा प्रपत्र है उसको विद्या महाविद्यालय में भरा जाएगा। तो महाविद्यालय में भरने का प्रक्रिया क्या है, आपको फॉर्म खरीदना होता है, फॉर्म खरीद करके फिर भरना होता है, साथ में आपको अमाउंट जमा करना होता है, यानी फॉर्म का चार्ज आपको जमा करना होता है। तो फॉर्म का चार्ज आपको कितना जमा करना है ये मैं आपको बता देता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ चार्जेस के बारे में बताया गया कि सामान्य जाति यानी जनरल एंड बी सी टू वालों को सत्ताईस सौ पचास रुपये लगेगा, बी सी वन और एस सी एस टी वालों को पच्चीस सौ पचास रुपये लगेगा। यानी कह सकते हैं फॉर्म भरने में कुल मिलाकर के लगभग आपका तीन हज़ार के आसपास का खर्च पड़ जाएगा। अगर मैं आपको डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताऊँ तो डॉक्यूमेंट्स के बारे में देखिए बताया जा रहा है कि छात्र अपना दो फोटो पासपोर्ट साइज़ का इंटर तथा मैट्रिक का अंक प्रमाण पत्र, नामांकन रसीद तथा सूचनार्थ, यानी आपको बता दें आपको कौन कौन सा क्या पेपर ले जाना है, दो फोटो, इसके बाद आपका प्लस टू का मार्कशीट, इसके बाद क्लास टेंथ का मार्कशीट, इसके बाद आपको देना है अपना जो रजिस्ट्रेशन स्लिप है वो देना है, और साथ में आपका जो, जो नामांकन रसीद है यानी एडमिशन स्लिप है उस कॉलेज का वो आपको जमा करना है। इतना पेपर चाहिए आपको फॉर्म भरने में। अगर बात की जाए फॉर्म कैसे आपको भरना है, चलिए ये बताता हूँ। सो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का आपको फॉर्म मिलता है मगध यूनिवर्सिटी बोध गया। तो आप देख सकते हैं ये रहा मगध यूनिवर्सिटी का बोध गया का एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप। इसी टाइप का आपको पीडीएफ मिलेगा, मतलब इसी टाइप का आपको पेज मिलेगा, इसी टाइप का आपको फॉर्म मिलेगा। कॉलेज के काउंटर पे इसको भरना है सही तरीके से। भरने में ध्यान रखिएगा किसी भी प्रकार का मिस्टेक नहीं कीजिएगा। यहाँ दीजिएगा अपने कॉलेज का नाम कैपिटल में, यहाँ अपना नाम दीजिएगा। इसके बाद यहाँ नीचे इसको सर्कल बना दीजिएगा, यहाँ पे अपना फोटो पेस्ट कीजिएगा। इसके बाद यहाँ आपको आधार नंबर देने का, इसके बाद आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर का डिटेल दीजिएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे देना अपना रजिस्ट्रेशन नंबर। इसके बाद सब्जेक्ट, जो भी सर आपका सब्जेक्ट इसमें भरिएगा। कॉम्पोजिशन पेपर क्या है, कॉम्पोजिशन पेपर के बारे में बताइएगा। ऑप्शनल में क्या पेपर है, ऑप्शनल पेपर के बारे में बताइएगा। और भी कोई अदर टाइप का पेपर हो इसमें मेंशन कीजिएगा। कॉलेज कॉलेज का कोड इसमें मेंशन कीजिएगा, साल मेंशन कीजिएगा, कौन सा आपका पार्ट वन है पार्ट टू, आप इसे कलर कर दीजिएगा, यहाँ पे लिख दीजिएगा। इसके बाद यहाँ आपका प्रीवियस रोल नंबर मांगा जा रहा है, जो आपके पास अवेलेबल नहीं हो उसे नहीं भरिएगा। इसके बाद आप अपना दीजिएगा फादर्स का नेम, इसके बाद आप अपना दीजिएगा मदर्स का नेम, सेम तरीके से फिर नीचे सर्कल में डार्क कर दीजिएगा। इसके बाद आप बताइएगा हैंडीकैप्ड है या नहीं, कास्ट आपका क्या है मेंशन कीजिएगा, कैटेगरी क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, टोटल मार्क्स आपका पार्ट वन पार्ट टू का पूछता है, क्योंकि आपका पार्ट वन का फॉर्म है तो इसे आपको भरना नहीं है। यहाँ अपना एड्रेस को भरिएगा सही तरीके से। एड्रेस भरने के बाद फिर नीचे को स्क्रॉल कीजिएगा तो यहाँ पार्ट वन पार्ट टू का मार्क्स पूछता है, तो आपने पार्ट वन पार्ट टू आपका चूंकि क्लियर नहीं, आप पार्ट वन का ही फॉर्म भरे तो इस फॉर्म को भी आपको छोड़ देना है। फिर आपको प्रीवियस के बारे में बताइएगा, अपना क्लास ट्वेल्थ क्लास टेंथ के बारे में बताइएगा पूरा इन्फॉर्मेशन। इसके बाद क्या कीजिएगा, आप अपना साइन करके और तमाम सारे जो मैंने डॉक्यूमेंट्स बताया डॉक्यूमेंट्स को दे करके आप कॉलेज के काउंटर पर जमा कीजिएगा, पेपर्स को जमा कीजिएगा। फिर कॉलेज वाले आपके पेपर्स को, आपके इस फॉर्म को, तमाम सारे डॉक्यूमेंट्स को यूनिवर्सिटी भेज देंगे और इस तरीके से आपका एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाता है। तो आशा करते हैं जो मगध यूनिवर्सिटी का जो एग्जामिनेशन फॉर्म फिलअप करने का पूरा प्रोसेस है आप ये जरूर समझ गए होंगे। वीडियो को एंड करते हैं। Thanks a lot for watching this very important video.